हलो फ्रेंज, क्यू कर्ट का टॉपिक है, अब पहले इसका मीनिंग समझते हैं, ऐसी कोई महरत्वपूर्ण चीज के बारे में बात कीजिए, जो आपके फैमिली ने बहुत ही लंबे समय से उसको संभाल के रखा है, वो चीज क्या है? आपके फैमिली के पास ये चीज कब आई, और आपके फैमिली को इसको इसको संभाल के रखा है, ये चीज इतनी महत्वपूर्ण क्यूँ है? अब जब मैं इस आइडिया के बारे में सोच रही थी, तो मेरे दिमाग में सोफा आया, जूल्री आई, चक्की आई, और यह जो घड़ी है वो हमारे great grandfather को याने पड़ दादा को एक राजा ने गिफ्ट में दी थी और फिर हम उसके पीछे के reasons बताने वाले हैं अगर आपको मेरी ideas की pdf book खरीदी है तो उपर दिये गए number पे आप मुझे संपर्क कर सकते हैं इस pdf book में सब कुछ typed होगा और q cards और उसके follow up questions याने part 2 और part 3 होगा अगर आप डियो लिंगो की students हैं तो आपको जो 30 seconds में बोलना है उसको मैंने आपके लिए underline किया है और अगर आप IATS की students हैं तो आपको सभी चीजों की preparation करनी होगी अब हम देखेंगे कि जब हमें एक मिनिट का planning time दिया जाएगा तब हम जल्दी से बेपर पे क्या लिखेंगे So what is it में wall clock? When your family had it since 200 years? ये थोड़ा सा dramatic लगेगा 200 साल पहले How your family got it? Gift from a king and explain why it is important to your family? Memories, Antic और pride अब क्यू कार्ड को बोल के समझते हैं? Well, many families have so many things which are kept since long Sometimes it is because of memories and sometimes it is because of need बहुत सारे families में बहुत सारी चीज़े ऐसी होती है जो बहुत सालों से संभाली जाती है कभी-कभी ये याद की वज़े से होती है और कभी-कभी जरूरत की वज़े से Actually there are many things which my family has preserved since many years But there is one special thing which I like a lot मेरी family ने ऐसी बहुत सी चीज़े प्रिजर्व करके आने संभाल के रखी है बहुत सारे सालों से लेकिन एक खास चीज है जो मैं पसंद बहुत करता हूं और ये एक वाल क्लॉक है It is a वाल क्लॉक This वाल क्लॉक is almost 200 years old and it was gifted to my great grandfather by one of the kings ये जो वाल क्लॉक है वो 200 साल पुरानी है और इसे एक राजा ने मेरे great grandfather को gift में दिया था My great grandfather was a freedom fighter and he got this gift for his valor मेरे जो great grandfather थे वो एक freedom fighter थे याने आजादी के लड़ाई में वो एक fighter थे और उनको ये gift उनकी वीरता और उनकी साहस के लिए दिया गया था I have never seen my great grandfather but this wall clock which is a symbol of his sacrifice reminds me of him and inspires me to be like him मैंने कभी भी अपने great grandfather को देखा नहीं है लेकिन ये जो घड़ी है वो उनके बलीदान का चिनह है और इसलिए मुझे बहुत inspire करता है और उनकी याद दिलाता है He was such a great warrior that the king got impressed with him and gave him this wall clock वो इतने अच्छे योता थे के राजा उनसे प्रभावित हो गए और उनोंने उनको ये wall clock gift में दी थी ये घड़ी उनको एक सभा में दी गई एक concert में दी गई याने एक event भी आप बोल सकते हो और उनकी प्रशनसा में कुछ शब्द भी बोले गए It is made of marble and still working very well It is very attractive and valuable So आप describe कर रहे हो ये घड़ी कैसी है ये संगे मरमर की बनी हुई है और अभी भी बहुत अच्छे से काम कर रही है ये बहुत ही आकरशक घड़ी है और काफी कीमती है This wall clock is important for my family for many reasons अब आप reasons दे रहे हो कि ये क्यूं important है क्यूंकि हमने इसको सालों से संबाल के रखा है The main reason is that it is a symbol of pride for us सबसे मुख्यकारण क्या है ये हमारे family के लिए बहुत ही गर्व की बात है गर्व का चिन है People look at our family with respect because of this clock इस घड़ी की वज़े से लोग हमारे परिवार को respect की नजर से देखते हैं Another reason is that it is now an antique clock दूसरा एक reason क्या है कि ये एक antique घड़ी हो चुकी है Antique याने ऐसी कोई चीज जो पुराने जमाने की है आज ऐसी design की चीज नहीं मिलती है और अगर हम उसे बेचने जाएंगे तो उसकी बहुत सारे पैसे मिलेंगे Just because वो चीज हाल के जमाने में उपलप्त नहीं है If we sell it, then we will get money more than gold However, we will never sell it As it is an invaluable thing for us अगर हम इसको बेचेंगे तो हमें gold से भी जादा पैसे मिलेंगे लेकिन हम इसको कभी नहीं बेचेंगे क्योंकि ये हमारे लिए अमूल लिया है One more reason why it is so important for us Is that we have so many memories attached to it एक और कारण है कि हमारे लिए घड़ी बहुत ही important है क्योंकि इसके साथ हमारी बहुत सारी यादे जुड़ी है So आपने काफी सारे reasons बता दिये कि ये घड़ी हमारे लिए important क्यों है Since childhood I have heard stories about this clock from my grandfather He heard these stories from his father बच्पन से ही मैंने अपने दादा जी से इस घड़ी को लेके बहुत सारी कहानिया सुनी थी और उन्होंने ये कहानी उनके फादर से सुनी थी Although the clock shows time The lessons and feelings attached to it are timeless घड़ी बले ही समय दिखाती है लेकिन उसके साथ जुड़ी हुई जो सीख है उसके साथ जुड़ी हुई जो feelings है वो समय से परे है याने समय से भी आगे है My family has kept it for so long and we all love the clock मेरी family ने इसको बड़े लंबे समय से रखा है और हम सब clock को बहुत पसंद करते हैं Sometimes we get inquiries of people from museums who wish to buy it but we will never give away our price possession हमें कभी कभी संगराल एसे याने museum से inquiries आती है जो लोग इसे खरीदना चाहते हैं लेकिन हम कभी भी अपनी ये कीमती चीज जो है प्राइस पजेशन याने हमारे पास कोई कीमती चीज होना उसे हम कभी भी नहीं देंगे So friends, इस Q-card से related जो follow-up questions है उसको में थोड़े टाइम में अपलोड करूँगी सारे ही नए Q-card के follow-up questions थोड़े टाइम में अपलोड किये जाएंगे अगर आपको इस Q-card से related कोई questions है कोई feedback है या कोई comment है तो मुझे comment box में लिखके जरूर बताएं All the best All the best